इधर बिलासपुर से खबर है, जहां एक युवक से मारपीट करके उसकी बाइक में आग लगा दी गई। मामूली बात पर विवाद हुआ था, जिसके बाद बदमाशों ने युवक को पीटा और उसके बाद उसकी बाइक को आग के हवाले कर दिया।
अबे दलपत में नहर है। नहीं है, भाग गए धीरे पता करना
रतनपुर थाना क्षेत्र के पेंडरवा का ये मामला बताया जा रहा है।
ओ मन है ना।
तस्वीरें आप देख सकते हैं। हालांकि इस पूरे मामले में आगे
तीन लड़का था भाई वो लोग।
अबे दलपत में नहर है।
पुलिस कार्रवाई की बात कर रही है, लेकिन किस बात को लेकर ये विवाद हुआ था और युवक के साथ मारपीट की गई, बाइक को भी आग के हवाले कर दिया।
नहीं है, भाग गए धीरे पता करना ओ मन है ना।
तीन लड़का था भाई वो लोग।
अबे दलपत में नहर है। नहीं है, भाग गए धीरे पता करना उनका।
तो बिलासपुर से खबर, तस्वीर आपके सामने, जहां मामूली सी बात को
ओ मन है ना।
तीन लड़का था भाई वो लोग।
लेकर एक बदमाशों ने एक युवक को जमकर पीटा और उसके बाद उसकी बाइक में भी आग लगा दी।
अबे दलपत में नहर है। नहीं है, भाग गए धीरे पता करना
देख सकते हैं आप किस तरह से ये बाइक पूरी तरह से जलकर खाक हो गई है।
ओ मन है ना।
तीन लड़का था भाई वो लोग।
अबे दलपत में नहर है। नहीं है, भाग गए धीरे।
उमेश हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। उमेश, किस बात को लेकर विवाद हुआ था और आगे क्या कार्रवाई हो रही है मामले में?
देखिए, ये कल देर शाम की घटना, रात की घटना बताई जा रही है। इसमें दो युवक आपस में शराब पीने के बाद किसी बात को लेकर इनके बीच में झगड़ा हुआ और झगड़ा इतना आगे बढ़ गया था कि एक दूसरे को इन लोगों ने मारपीट की और उसके बाद जो वहां पर बाइक खड़ी थी, पल्सर बाइक, उस पर आग लगाकर उसे जला दिया। ये पूरा मामला रतनपुर थाना क्षेत्र के पेंडरवा का है और इसमें पुलिस ने मामला दर्ज कर दिया है। वहीं बाइक सवार जो मारपीट कर युवक है वो अभी पुलिस गिरफ्त से बाहर है। फिलहाल पुलिस उन दोनों और आरोपियों की पतासाजी कर रही है और इस पूरे मामले की तभी स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर और मुख्य वजह क्या थी कि इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया गया, आगजनी जैसी।
शुक्रिया आपका उमेश। बिलासपुर से संवाददाता उमेश मौर्य हमारे साथ जुड़े हुए थे। तो नशे में ये पूरा घटनाक्रम हुआ है।
नहीं है, भाग गए धीरे पता करना
मामूली सा विवाद नशे में हुआ और उसके बाद मारपीट भी की गई, लेकिन बाइक में भी आग लगा दी गई।
ओ मन है ना।
तीन लड़का था भाई वो लोग।
अबे दलपत में नहर है।